तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी के वड़े जो बहुत ही टेस्टी होते हैं खाने में और बहुत ही इजीली बन जाते हैं आप इसको सनेक्स के रूप में या फिर सुबह नाश्टे में बना सकते हैं तो अगर आपको अच्छे लगे तो प्लीज लाइक जरू किजिएगा और अगर आपने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चनल सब्सक्राइब बर लिए तो तो सूजी के वड़े बनाने के लिए हमें चाहिए यहां पर हमने एक कप सूजी ले ली है आप मोटी या पतली दोनों तरह की सूजी ले सकते हैं और तीन चौधाई कप हमें चाहिए दही दो हरी मेर्श चाहिए और हराधनिया चाहिए दो बड़े चमज एक छुटे चमज से थोड़ा सा कम नमक चाहिए और एक प्याज चाह चाहिए और रिफाइंड ओईल चाहिए हमें इसको फ्राइए करने के लिए तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे दही और हरी मेच डाल देंगे प्याज डाल देंगे और हराधनिया डाल देंगे अधरक डाल देंगे नमक डाल देंगे और बेकिंग सोडा डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो जरुवत के हिसाब के हम इसमें पानी डाल देंगे तो इसको हमने घोल लिया है अच्छे से और 10-15 मिट के लिए हम इसको रख देंगे धग करके ताकि सूजी हमारी थोड़ी सी फूल जाए तो 15 मिट हो चुके हैं और सूजी भी हमारी फूल चुकी है तो इसको मिलाएंगे तेल को हम गरम करने के लिए रख देंगे तो इतना डो हम अपने हाथ पर लेंगे इस तरह से और इसको गोल कर लेंगे इस तरह से और बीच में हम कर लेंगे एक छेद, खोल इस तरह से और इसको आराम से तेल में छोड़ देंगे तो तेल हमारा गरम हो चुका है और इसको हम आराम से तेल में इस तरह से छोड़ देंगे एक और छोड़ देंगे तो इसको हम fry होने देंगे गैस का फ्रेम हमने मीरियम रखा हुआ है तो वड़े हमारे एक तरफ से fry हो चुके हैं तो इसको हम फलट देंगे तो दोनों साइट से हमने इसको golden fry गर लिया है यह देखिए तो इसको हम निकाल लेंगे तो वड़े हमारे परफेक्ट तयार हो चुके हैं जादा ब्राउन नहीं करना है इसको लाइट ब्राउन ही रहने रहना है तो तयार है सूजी के परफेक्ट बड़े तो आप इसको बना सकते हैं छोटी मोटी भूग लगे तो आप इसको स्नैक्स के रूप में बना सकते हैं य आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताईए और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में ऐसी ही इंट्रेस्टिंग डेसीपी के साथ तब तक के लिए जय हैं बंदमार जाओं